नमस्कार दोस्तों मैं संग्राम सिंग एसस प्रोट नौलीज यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं आज हम बात करेंगे कि 1HP की मोटर को चलाने के लिए आपको कितने सोधर क्या वसकता है क्या उसकी कीमत है क्या उसको आपकी कोश्ट पड़ेगी तो इसके बारे में मैं आज आपको पूरा पताऊंगा तो उससे पहले हमारे चैनल को एक पर सस्क्राइब जूरूर करें और चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को देखें 1HP की मोटर का अधिकतर उप्योग आजकल गाउं में होता है क्योंकि शहरों में तो जो भूमी का जल है उसको काफी कम है लेकिन 1HP की समर्चिवल मोटर है जो गाउं में ग्रामिन शेत्रों में उसका अभी भी बहुत ज़्याद उप्योग है और क्योंकि पानी का एक मात्र साधन जो गरों में इस्तमाल होता है गाउं में वो ज़्यादा तर यही इस्तमाल होता है तो इसको चलाने के लिए अभी काफी डिमांड आ रही थी किसके उपर एक वीडियो बनाओ तो इसको चलाने के लिए कितने स्विर क्या बसकता है क्या कुछ उसमें कंपोनेटे लगेंगे क्या कुछ उसका घर चाएगा ये सारा आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा सबसे पहले अगर आपको 1HP की मोटर चलानी है उसके लिए दो परकार की सोलर लगते हैं किसी भी इलेक्टरिंग प्रोड़क्टों चलाने के लिए जैसा हमने बताया कि सोलर में दो परकार के सोलर है एक तो है on grid solar और एक है off grid solar डोनों के उपर मैंने on grid solar के उपर मैंने वीडियो बना रखी है और बाकी वीडियो लगबग off grid solar पर ही है जो भी किसी लोड को चलाती है क्योंकि on grid solar तो एक ऐसा है कि आपने अगर on grid solar लगवा लिया आप चाहिए 5 HP की मोटर चला सकती है उसमें कोई प्रोलम नहीं है क्योंकि on grid solar का सीथा संबंद आपके बिल से है ना कि आपके लोड से अगर आप ज़्यादा चलाएंगे तो आपका बिल आएगा कम चलाएंगे तो आपकी जो यूनिट है वो मलब एक्स्ट्रा होगी और government आपको उसके पैसे देगी लगवाग सभी government देती है कुछ ने अभी तक 1 रूपे, 2 रूपे, 3 रूपे, 80 पैसे के साब से अलग-लग state में अलग-लग उसका यूनिट रेट है पाक है off grid solar की off grid solar कितना चाहिए कि जिससे आपकी 1 HP की motor आराम से चल सके off grid solar में अगर आपको कोई भी electronic product चलाना है कोई भी अगर electronic product आप चलाना चाहते हैं तो off grid solar में उसका load जो उठाता है वो inverter उठाता है यानि कि जो भी inverter आप इस्तमाल करेंगे वो आपका 1 HP की motor को चलाने गई होगे होना चाहिए अब inverter कौन कौन से है market में जो solar inverter है 900 विये सबसे कमवाट का यह आता है उसके बाद है फिर 1500 विये 1600 विये 17,50 विये उसके बाद 2000 विये 2200 विये 3.7 kv उसके बाद फिर 5.5 kv या 5 kv उसके बाद फिर 7 feet 10 ऐसे धीरे धीरे 15,20 या धीरे धीरे ओफ गड़ी में 20,30 तक भी आते हैं यहां से आप अनुमाल लगा सकते हैं कि कौन सा inverter 1 HP की motor का लोड उठा सकता है 900 विये का तो नहीं उठाएगा सिंपल सी बात है बात है 1500 विये और 1650 विये की कि क्या 1500 विये का inverter या 1650 विये का जो inverter है वो 1 HP की motor का लोड उठा सकता है अब 1 HP की motor का जो लोड है अगर आप वाटेज बे निकाले तो वो आता है 746 वाट लेकिन जब उसका जो starting लोड है वो बहुत ही जादा होता है तो starting लोड के हिसाब से अगर आप inverter की जो पावर लगाए 1600 विये की या 1700 विये की वो बहुत ही कम बैठती है तो इसलिए उन इन्वर्टर पर ये समर्ष्वल मोटर नहीं चल सकती है उसके बाद बाद आती है 2000 विये की और 2200 विये की 2000 विये की जो इन्वर्टर है वो डबल बैटरी पर लगते हैं 1600 अगर आप उनको डबल बैटरी पर लगाए और तब समर्ष्वल चलाएं अब उसमें काफी केसिस मेरे सामने आए हैं जैसे मैंने प्रोजेक्ट लगाए हैं या और जो लोगों के जो मैंने देखा है 2000 विये में जो इन्वर्टर है बहुत सी कंपनियों के ऐसे इन्वर्टर है जो की आपकी 1HP की मोटर को नहीं चला सकते हैं और उनमें सबसे प्रसिद्ध कंपनी है जो है माइक्रोटेक अगर आप 2000 विये का इन्वर्टर लेते हैं तो वह आपकी समर्श्वल मोटर को नहीं चला सकता 2000 विये का एक अपकी समर्श्वल मोटर को चला सकता है एक दो कंपनिया और है लुमिनेश वगएरा का वो भी नहीं चला सकता उसके बाद आती है 2200 विये जब कंपनियों देखा कि 2000 VA के इनवर्टर में यह प्रोब्लम सा रही है तो कंपनियों ने फिर 200 VA का मोडल निकाला उसमें XIDE ने एंट्री की APRO ने भी UTL ने निकाला तो 200 VA का इनवर्टर जिसाब से डिजाइन किया गया है वो आपकी 1 HP की मोटर को चला सकता है यानिक अगर आप 1 HP की मोटर को चलाना साते हैं तो आपकी जो इनवर्टर की जो रिक्वार्मेंट है वो कम से कम 200 VA के इनवर्टर की है 200 VA से कम का इनवर्टर आपकी 1 HP की मोटर को बिलकुल भी नहीं चला सकता उसके बाद 200 VA के बाद आते है 3.5 kVA यानि की 3.5 kVA में 300 kVA का इंवर्टर है वो 48 वोल्ट में है 4 बैटरीज पर है वो समर्चीवल को चला सकता है लेकिन उसमें आपकी कोश्ट बहुत ज़ादा बैठती है उसके बाद जितने भी इंवर्टर है 5 में, 7.5 में, 10 में, 15 में, 20 में वो सभी 1HP की मोटर को चला सकते हैं लेकिन उनके हिसाब से बैटरी के आपका जो उनकी जो संख्या बढ़ती है उसके हिसाब से आपकी कोश्ट भी बहुत ज़ादा बढ़ती चली जाती है तो इसलिए आपके लिए जो बेस्ट है वो है 2000V और 2200V का इनवर्टर अब यह तो बात होई inverter की 2000V और 2200V का इनवर्टर है वो डबल बैटरी पर लगता है यानि उसमें आपको दो बैटरीज किया वा सकता है, एक इन्वर्टर किया वा सकता है, जो आपकी 1HP की मोटर को चला सकता है, अब बाताती है, कितना solar आपको चाहिए, जैसा मैंने बताया, कि 1HP की मोटर का लोट होता है, वो 746 Watt होता है, पहले मैंने वीडियो में बताया है कि आपके घर के लिए कितना सोदर काफी है उस वीडियो मैंने बात बता रखी है आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं उसमें क्या कुछ है कैसे है लेगि मैं पहले थोड़ा थोड़े मैं बताता हूं जितना भी आप लोड चलाना चाहते हैं उससे ज्यादा ही सोदर रखे है या कि एक किलोवाट का सोदर लगाएं अब जैसे ही आपने एक किलोवाट का सोदर लगाया एक किलोवाट का सोदर हो गया उसके बाद आपका बाइसो भी एका इंवर्टर हो गया उसके बाद आपकी दो बैटरीज हो गई इस पर आपका समझवल आराम से चल सकता है और सबसे बड़ी बात अगर आप वन किलोवाट का सोलर लगवाते हैं उसमें क्या है कि जितना लोड़ा आपके समर्शे लोग चाहिए वो उतना देगा अच्छी प्रडूस करेगा और जितनी एक्ष्ट्रा बसती रही कि वह आपकी बैटरी में स्टोर होती जाए जो आपके शाम के श जादे है जादा करना चाहिए 3.5 में 5 में वह आप आराम से कर सकते हैं वहां कोई प्रोल्म नहीं है लेकिन यह है कम से कम इंवेस्ट्मन कम से कम आपको इतना चाहिए अब इसके टोटल कोस्ट क्या होगी यह कितने का पड़ेगा बात करते हैं मार्केट लेवल की डो बैट बैटरी कीमत हो गई दो बैटरी कीमत हो गई 23000 यानि कि तेईस हजार रुपे इनवर्टर की कीमत है इनवर्टर की जो बाईसो विए दो हजार की मत आई हमारे किने वह लगबक 10,000 से 15,000 के बीच आई है ओना ने वरेग 12,000 हम उसको मान लेते हैं यानि कि यह टोटल हुआ 35 हजार रुपे 35,000 रुपे उसमें आपकी दोनों बैटरी हो गई एक इनवर्टर हो गया अब कोस्ट रह गई सोलर की एक किलवाट की सोलर ही कोस्ट कहा है इसके उपर मैं वीडियो बना चुका हूँ डिटेल में बिलकुल कैसे उसकी कीमत आप को लगाई जाती है किस-किस प 35,000 एक किलवाट सोलर का प्राइज हो गया 35,000 आपका इनवर्टर बैटरी का खर्च हो गया on and average 70,000 रुपे का आपका खर्च है आपको लेने पड़ेंगे 3.5, 5, 10, 7.5, 15, KVA ये इनवर्टर आपको लेने पड़ेंगे अगर आपकी मोटर ज्यादा बढ़ी है ये मैंने 1HP के मोटर के लिए बताया अधिकतर गहरों में वही इस्तमाल होती है इसलिए मैंने वीडियो बनाया तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको ये हमारा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। आपको कोई सवाल है तो आप वो हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कुछिस करेंगे उसके अपर वीडियो बनाने के आपको उसका जवाब देने की और कमेंट करके जुरूर दाएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग और हमारे तनले को सस्क्राइब जरूरू करें